हेलो फ्रेंट स्वागते आप सभी का हमारे यूटूब चैनल हाउ टू वर्ड में दोस्तो आपने वीडियो का टाइटल और थम्निल देखी लिया होगा तो दोस्तो यह सही है कि हमारे सभी के डिडी फ्रीडिश पर डिडी स्पोर्ट चैनल यह दिखाई देने लगा है लेकिन अगर आपके डिडी फ्रीडिश पर डिडी स्पोर्ट चैनल यह नहीं दिखाई दे रहा है तो कोई बात नहीं है क्योंकि आज की इस वीडियो के जरी आप यह जान सकेंगे कि आप कैसे आपकी DD Freedish पर DD Sport Channel ला सकते हैं आपको आपकी DD Freedish पर DD Sport Channel लाने के लिए क्या करना होगा उसकी Frequency कौन से यह सभी आपको आज की इस वीडियो से पता चलने वाला है तो इस वीडियो को आखिर तक वाच कीजिए ताकि आपको पता चली कि आप कैसे आपकी DD Freedish पर DD Sport Channel ला सकते हैं इसके लिए जो Frequency है वह मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो आपको इस वीडियो को लाश्टे तक जरूर वाच करना है लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो अभी करे और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दे तो चली जानते हैं कैसे आप ला सकते हैं आपकी DD Freedish पर DD Sport चैनल तो उसके लिए आपको सबसे पहले आपके रिमोट का मेनू बटन दबाना है मेनू बटन दबाने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफिस आएगा तो यहाँ पर आपको प्रोग्राम सेटप पर जाना है फ्रोग्राम सेट अप पर जाने के बाद अब आपके सामने कुछ हैसा इंटरफेस आईगा तो उसके बाद आपको Add New Program पर क्लिक करना है अब आपके सामने कुछ हैसा इंटरफेस आएगा तो अब इसी Add New Program के जरीए आप आपकी DD प्रीडिश पर DD Sport चैनल ला सकते तो अब मैं आपको एक फेक्वेंसी बताने वाला हूँ जिसके जरीया आपके डीडी फ्रीडिश पर डीडी स्पोर्ट चैनल ला सकते हैं तो अब मैं जो आपको फेक्वेंसी बताने वाला हूँ उसे आपको ध्यान से देखना है और यही frequency आपको भी आपके डीडी फ्रीडिश पर अपलाई करने है उसके बाद आपके डीडी फ्रीडिश पर डीडी स्पोर्ट चैनल देख सकते तो आपको यहाँ पर यलन भी frequency में 09750 फिर से 09750 टाइप कर देना है उसके बाद अब आपको नीचे trans frequency में 11500 टाइप कर देना है trans frequency टाइप कर देने के बाद अब आपको नीचे symbol rate में 29500 टाइप कर देना है उसके बाद अब आपको नीचे polarity में V सेलेक्ट कर लेना है यदि आपका पहले यच है तो आपको यहाँ पर V सिलेक्ट करना होगा क्योंकि यदि आप यहाँ पर Polarity में V सिलेक्ट नहीं करते हैं तो आपकी DD Free Dish पर Sport Channel नहीं आएगा तो इसके लिए आपको Polarity में V जरू सिलेक्ट कर लेना है उसके बाद अब आपको नीचे 22K में Off कर देना है और ठीक उसी के नीचे भी आपको फिर से Off कर देना है उसके बाद अब आपको नीचे Mode में Free कर देना है यदि आपका पहले से All है तो आपको उसी Change करके Free कर देना है उसके बाद अब आपको यह frequency आपकी DD Freedish पर apply कर देने के बाद अब आपके DD Freedish में चाइनल लोड होने शुरू हो जाएंगे उसके बाद अब आपको चाइनल के लिस्ट में DD Sport चाइनल का भी नाम दिखाई देगा तो इस प्रकार आप आपकी डिडी फ्रीडिश पर डिडी स्पोर्ट चैनल एड़ कर सकते हैं तो दोस्तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा अगर आपको कोई दिक्कत आये तो मुझे कमेंट में बताना मैं आपको रिप्लाइज जरूर देंगा तो दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए